दिवाली धमाका तारन कलोथ श्टोर फैंसी साणिया बच्चोंगे कपड़े सहिन समस्त प्रकार के कपड़ों के विक्रेता उजित दाम पर उपलब्द सबसे सस्ता सबसे अच्छा पता तारन कलोथ श्टोर थाने के सामने ग्यारसपूर मद्द प्रदेश संचालक अनुचैन मुवाइल नमबर 9981739504 सभी पिकार के दो पईया बहानों की रिपैरिंग एवं सर्विसिंग विदिशा के हौनहार मेकेनिको दोरा उचित दाम पर सभी दो पिया बहानों के समस्त पार्ट्स मिलने का एक मात्र इस्थान पता अराध्य ओटो पार्ट्स वस्टेंड रोड ग्यारसपूर मद्द प्रदेश संचालक नितिन जैन दीपक रगवनशी मुवाइल अबर 9893825012 सपना मॉटर्स बजाज शोरूम दिबाली धमा का ओफर पर पाईए विशेस छूट दिबाली धमा का प्लेटना पर 1600 से 2800 रुपे तक की करें वचाथ सब्सक्वाइल पता सपना मॉटर्स बजाज शोरूम गंज बस अगरण नितिन जाएए विशेस सप्सक्राइए विशेस प्लाणी दिबाली धमाज युट्ट का मद्ध प्रिदेश शिव शक्ति कंप्यूटर एंड पिंटर्स हमारी सेवाएं फिलैक्स, कार्ड पिंट, शालवंजिका गिफ्ट एवं ओलनाइन कार किया जाता है इस्थान यूको बैंक के सामने ग्यारसपुर मद्ध प्रदेश संचालक लीलाधर कुश्बहा मुवाईल नबर 9981271808 मुवाईल पिंट, शालवंजिका गिफ्ट, शालवंजिका गिफ्ट, शालवंजिका गिफ्ट शिवशक्ति मॉटर्स, स्कॉर्ट सोरूम, तिवाली धमा का ओफर पर पाईए विशेश छूट शुच्छ शुक्ति मॉर्डर्स, स्कॉर्ट फोरूम, गंज बसूदा, मद्ध प्रदेश कर दो कर दो कर दो सकना सदेश महानुभाओं शास्त्रों में कहा गया है कि सर्वम परमशम दुख्म सर्वात्मशम सुख्म अर्थात जो औरों के बस में हैं वह दुख का कारण बनता है और जो स्वयम के वश में हैं वह सुख का कारण बनता है प्रदेश का हित आत्म निर्भरता के इसी केंद्री ये भाव में निहित है आत्म निर्भर मध्यप्रदेश के निर्मान के संकल्प के साक्षी और सार्थी राज्य की लोकसेवाओं के प्रमुख परमादर्निय मुख्य सचिव महोदे मध्यप्रदेश शासन से मैं करबद अनुरोद करना चाहूंगा कि करपया आएं और अपने स्वागत उद्बोधन स आज के आयोजन को आलोकित करें आदर्निय मुख्य सचिव महोदेश परमादर्निय मुख्य मंत्री जी मंचा सीन मेंबर ओफ पार्लमेंट श्री वीडी शर्मा जी नीती आयोग भारत्शासन के सीओ श्री अमिताब कांची मंत्री परिशद के मान्य मंत्री गण वीडियो कॉन्फरेंस के माध्यम से पूरे प्रदेश से जुड़े हुए हमारे मान्य सांसत गण विधायक गण और मेरे समस्त अधिकारी साथियो इस कारिक्रम में मैं आप सब का फिर्दे से स्वागत करता हूँ मैं स्वागत करता हूँ इन क्षणों का भी जिन में इस आयोजन की सुखत अनुभूती हमें मिली है और मैं स्वागत करता हूँ उस मार्क दर्शिका का भी जो इस प्रदेश के विकास की यात्रा का पत्परदर्शन करेगी मैं सिर्फ दो बातें कहना चाहता हूँ पहली आप सब जानते जरूर हैं पर आपको याद दिलाना चाहता हूँ जिस समय मान्य मुख्य मंत्री जी ने सरकार की बागदोर संभाली थी उन प्रस्तितियों से हम सब भली भांती अवगत हैं संक्रामक कोविड भले विश्वयापी था प्रंतु दो दृष्टी कौन समय हो सकते थे एक तो ये सब जगा है तो जैसा बाकियों का होगा वैसा हमारा होगा और दूसरा ये दृड़ निश्चित्ता कि नहीं यहां वही होगा वैसे ही होगा जो जन हित में प्रदेश के हित में जनता के हित में सबसे बहतर हो हमारे सामने कितनी भी कठनाईयां रही हो बड़ी से बड़ी चनौतियां रही हो मुझे ये कहने में बड़ा गर्व महसूस होता है कि मुख्यमंत्री जी का काम करने की उमंग, उनका उलास, उनकी उर्जा, उनका उत्साह, इनके सामने ये कठनाईयां हमेशां बौनी साबित थी, और यही कारण है कि जब देश के कई हिस्सों में और देश के बाहर के कई हिस्सों में संक्रामक, कोविड, नियंतरन से बाहर जाता दिखाई दिया, परदेश में वे हमेशां उसका परबंधन इसी परकार रहा, जैसे इन गिवन परिस्थितियों में जो यथा संबब बेस्ट हो सकता था. दूसरी बात, कठनाईयां कितनी भी रही हो, चनौतियां कितनी भी रही हो, उसमें विकास की गती धीमी ना हो, और ना सिर्फ गती धीमी हो, बल्कि उसके नए सपने संजोना और उन्हें अमली जामा पहनाने के लिए व्यवस्था गत, नीती गत, निर्णे करना, उसका भी अगर कोई सर्वत्च कोटी का उधारन है, तो वो मान्य मुख्यमंत्री जी ने इन दिनों में प्रस्तुत किया, उनकी दृढ निश्चित्ता और उनकी प्रेरणा दे सकने की क्षमता का ही कारण था, कि हमने नीती आयोग के सहयोग से, उनकी सहायता से, विकास के चार प्रमुक स्तंभों पर बड़े संक्षिप्त समय में, बड़ी विपरीत परस्तितियों में, व्रहिद विचार विमर्श की विवस्था की, ये चार विकास के स्तंभ, इंफ्रास्ट्रक्चर, गुड गवर्नन्स, हेल्थ एजुकेशन और इंप्लॉइमेंट थे, हालांकि कोविड ने हमारा बहुत नुकसान किया, हम सब उसक्षती से वाकिफ हैं, प्रम्तु मैं समझता हूँ कि अगर एक पॉजिटिव चीज भी हमको कोविड से मिली, तो वो परशासनिक विवस्था में निरने लेने की प्रणाली में एक आमूल चूल परिवर्तन, जो वीडियो कॉन्फरेंस की टेकनॉलोजी के माध्यम से हमारी आदत में शुमार हुआ, अन्य था ये फसिलिटी पहले भी थी, इसका उप्योग नहीं था, उस दृष्टी स मैं इसे COVID की एक positive contribution परशासनिक विवस्था में मानता हूँ, अगर ये विवस्था नहीं होती और ये एक निश्चय मुख्यमंत्री जी का नहीं रहा होता, तो ये संभव नहीं था, कि देश, विदेश के भिन भिन हिस्सों से लगबग साड़े 600 विशे विशे शग्यों ने इन चार conferences में चार दिनों में भाग लिया, अपने विचारों से, अपने subject expertise से इसको enrich किया, उसके अलावा online बहुत बड़ी संख्या में सुझाव लोगों के प्राप्त हुए, और इन सब का समावेश करने के बाद, मंत्री गणों की समितियों ने जो उस पर काम किया और अंतिम रूप से एक मार्क दर्शिका, एक रोड मैप को तैयार किया, उसके लिए मैं आप सब की और से, पूरे प्रदेश की और से मान्यमुक्र मंत्री जी का हिर्दे से अभारी हुए, प्रदेश की विकास की यात्रा किन गंतव्य पड़ावों से गुजर करके, किन मन्जिलों तक पहुँचेगी, उसे इस रोड मेप में शामिल किया गया है, उसका कितना महत्व है हमारे आने वाले समय के लिए, और उसका क्या विजन है, ये हम सब समझते हैं, पर हम आतुर हैं मान्यमुक्र मंत्री जी के उड़बोधन के लिए, उनके विचारों के लिए, जो हमें इसके बारे में विस्तरित रूप से अपने उड़बोधन में बत कि हम सब अपनी पूरी निष्ठा के साथ, परिश्रम के साथ, और जिम्मेदारी के साथ, इस रोड मैप को अंजाम तक पहुंचाने का पूरा प्रयास करेंगे, पूरा योगदान करेंगे, हम सब, बहुत-बहुत धन्यवाद. बहुत-बहुत धन्यवाद आधरनिये मुख्य सचिव महोदे. मिशन के, M से मिशन के, A से एक्षन के, और N से नीती के प्रतीक और प्रतिविंब, आत्म निर्भर मध्य प्रदेश के रोड मैप के विमोचन की बेला, अब हमारे समक्ष प्रफुलिद भाव से उपस्थित है. मैं माननिये मुख्य मंत्री जी से विनमरता पूर्वक अनुरोद करूँगा कि क्रपया अपने करकमलों से आत्म निर्भर मध्य प्रदेश के रोड मैप का विमोचन करने का कस्ट करें, मंचासीन सांसद महोदे एवं मुख्य सचिव महोदे से भी सहभागीता हेतु साधर अनुरोद है बहुत बहुत धन्यवाद आधरेणी ये मंच जिनके सहयोग से हमने एक सपना संजोया है जिनके संबल से आत्म निर्भरता का बीज बोया है जिनके सुझावों को हमने रोड मैप में पिरोया है जिनकी सलाह लेकर मन्थन से अम्रत बिलोया है जिनका साथ पाकर आत्म निर्भरता में अग्रणी बनने की तयारी है अब हमारे पत्प्रदर्शक नीती आयोग की बारी है मैं ससम्मान अनुरोद करना चाहूंगा आज के आयोजन के विशिष्ट अतिति परमादर्णीय श्री अमिताब कांत जी मुख्य कारेकारी अधिकारी नीती आयोग भारत सरकार से कि वे अपने वर्चुल उद्बोधन से हम सभी का मार्ग दर्शन करने का कस्ट करें आधर्णीय श्री अमिताब कांत जी आधर्णीय मुख्य मंत्री महदय आधर्णीय सांसद श्री विश्णुदत शर्मा राज्य सरकार के सारे मंत्री गण मुख्य सचिव एवं सरकार के सारे पदद अधिकारी गण आज मदपदेश के लिए अत्यन्त महत्र पून दिवस है क्योंकि राज का तीन वर्षिया आत्मिर भर रोड मैप जो की मानिय मुख्मंत्री श्री शिवराज सिंग चौहान जी के नेत्रुत में व्यापक विचार विमर्ष जिसमें नीती आयो की तक्नीकी से भागता रही है क्रियान्मन के लिए लॉंच किया जा रहा है मैं मानिय मुख्मंत्री जी के कुशल नेत्रत्र की सराना करता हूँ जिसको हाली में मंत्रपदेश के जन मानस का व्यापक समर्थन मिला है और उनको बधाई देता हूँ इस रोड मैप को तयार करने की पहल तब हुई जब मानिय मुख्मंत्री जी ने मानिय प्रधान मंत्री जी के आत्म निर्भर और वोकल पॉर लोकल के आवान को अपनाने का निर्णे लिया जबकि सभी राज सरकारों का ध्यान वर्तमान संकट पकेंद्रित है उस अवधी में मान्यमुकमंत्री जी के आत्मिन निर्भरता की दिशा में पहल एवं प्रतिबत्ता की मैं सराना करता हूँ एक जापानी कहावत है कि क्रियानवन के बिना विजन एक कल्पना मात्र है और विजन के बिना क्रियानवन प्राया सकारात्मक परिनाम नहीं देता है ये एक बहुती यथार्थवादी आवलोकन है संस्थान अपने विजन को सकार करने में क्यों सफल नहीं हो पाते हैं मैं समझता हूँ कि वह मिसिंग लिंक विजन और क्रियानवन के बीच की कड़ी है ये तीन वर्षिया आत्म निर्भर रोड मैप विजन और क्रियानवन के बीच सम्योजन की एक महत्वपूर कड़ी की भूमिका निभाएगा ये करी विजन एवं प्रियान्वन को श्रेणी बद करेगी और यही उसकी विशिष्टा है पूरी प्रक्रिया में आत्म निर्धर्था के विचार की रणनीती तयार करने को का व्यापक दुष्टी कोर रहा है इस प्रक्रिया की शुरुआत आगस्त मा में चार दिनों के वेबिनार में गहन विचार विमश में शुरू हुई वेबिनार सत्रों में मुख मंत्री जीने अपने विचारों को साजा किया जिससे हम उनकी अपेक्शाय समझ सके वेबिनार के उपरांत मंत्री समुओं के नेत्रुप में सिफार्चों की गई और इस मध्यवर्ती अबधी के दौरान नीती आयोक के साथ गहन बाच्चीत जारी रही नागरिकों की बहुयामी अपेक्शाओं एवं प्रात्मिक्ताओं को ध्यान में रखकर रोड मैप में उच्छ स्तरिय लक्षों को चिन्नित करते हुए ये कोशिश की गई है कि कारिय योजनाओं के अपेक्शित पढ़नाम दर्शाएं जाएं रोड मैप में 30 दिन की कारिय योजना भी शामिल है जिसे विभागों द्वारा अगले 30 दिनों के भीतर लागू किया जाएगा इस कारिय योजना से क्रियानवन की प्रक्रिया को गती मिलेगी मद्ध प्रदेश ने मुख्मंत्री जी के कुशल नेत्रत से क्रिशी के शेट में सफलता हासिल की है ये रोड मैप अन्य शेत्रों में भी विकास को बढ़ावा देने की दिशा में एक मजबूत कदम है इसमें शामिल किये गए इन शेत्रों पर जोर रहा है क्रिशी में रोजगार के अलावा क्रिशी संबंदित सभी शेत्रों में विशेश कर खाद्य प्रशंस करन शेत्र में रोजगार एक मूल्यस संबर्दन की संभावनाव को विक्सित करना अर्थ जॉब इन अग्रिकल्चर टु जॉब अराउंड अग्रिकल्चर, मद्ध प्रदेश, दूसरा मद्ध प्रदेश, देश के मद्ध में स्थित है, अता राज में लॉजिस्टिक एवं इंफ्रास्ट्रॉक्टर सेक्टर को विक्सित करने का असीम संभावनाओं को आकार देना, परियतन एवं हरिटेज सेक्टर का विकास, न्यू मैनुफाक्ट्रिंग सेक्टरों का विकास, स्वास्त एव शिक्षा का सुद्दीद करन प्रद्योगी की का उप्योग करते हुए चहरी छेत्र में नए मानक्स थापित करना और इनोवेशन नवाचार एवं शासी सुधार, इस प्रकार इन छेत्रों के विकास में से आर्थिक अफसरों पर तथा रोजगार श्रजन को बढ़ावा मिलेगा, निजी छेत्र के सहियोग से विभिन परियोजनाओं को आगे बढ़ाने की परिकल्पना की है, इस रोड मैप में निजी छेत्र का सक्रिय भूमिक तथा साजी परियोजनाओं की संभावनाओं पर विचार किया गया है, इस रोड मैप के क्रियान्वन के लिए जिला स्तर पर प्रतिसर्था को बढ़ावा देना, उतकृष्ट जिलों को परस्कृत करना, एवं विभागों के विशिष्ट प्रोजेक्टों को मॉनिटरिंग एक आवश्यक्ता रहेगी जिसके लिए एक डैश्बोर्ड बहुती एफिशेंट डैश्बोर्ड तयार किया गया है, राज सरकार के नेत्रुत में राज की उन्नती की परिकल्पना तयार करना नीती आयोग के भागिदारी अपने आप में अनूठी पहल है, अन्त में मैं मद्पदेश के मानिय मुख्य मंत्री जी, वहां के मुख्य सचिव, सारे मंत्री गंड, चार टीम लीडरों और उनके सहयोगियों तथा नीती आयोग में संबंदित सदस्यों एव अधिकारियों द्वारा रोड मैप विकसत करने के अथक प्रयासों की सराना करता हूं और ब ये राज्य शीगरी देश के उननत राज्यों में सुभार होगा और मेरा मेरा लक्ष है कि मद्पदेश देश का नंबर वन स्टेट बनकर आगे आएगा तीन वर्षों के बाद मैं मद्पदेश को इस कारेक्रम आत्म एन MP23 विजन हासल करने है तू नीती आयो कि और से सारी शुक काम नहीं देता हूं और हमारे ऑफिसर सारे मिलके आपके साथ काम करेंगे बहुत ही बहुत धन्यवाद मान्यमुक्ष मंत्री बहुत-बहुत धन्यवाद आधनिये सर किसी ने सची कहा है चलना है खुद के पैरों पर तू निर्भर ना रह गैरों पर महानुभाओं भारत वह पवित्र धरा है जिसने संपूर्ण विश्व को ये सिखाया है कि एक गहरी सांस लेकर स्वयम को तनाव मुक्त कर लेना भी आत्म निर्भरता की श्रेणी में आता है सोचो अगर मैं नहीं होता तो क्या होता तुम्हारा इस ताने का इस तंज का सटीक उत्तर है आ अब मैं आज के कारेक्रम के विशिष्ट अतिती परम आधडनियं श्री विश्णुदध शर्मा जी संसर सदस्से लोग सभा को साधर साग्रह आमंतिर्थ करूँगा कि क्रप्यावे आएं और अपने सू विचारों से सदन को संपरिरित करें आधडनियं विश्णुदध श ये रोड मेप 2023 के इस विम्मोचन के कारिकरम में हमारे बीच उपस्थित मध्यप्रदेश के हमारे एसवश्षी और लोगपरी मुख्ध मुंत्री आदर्णी सिवरा सिंग चौहां जी मध्यप्रदेश सरकार के हमारे मुख्ध सचिव आदर्णी एकवाल सिंग जी नीती आयोक के हमारे अध्यक्ष आदर्णी अमिताव कांजी और ये सबसर पर सभी सम्मानी मंत्री गण सभी सम्मानी सांसत सभी सम्मानी विधायगण और वर्चली जो लोग आज इस अभ्यान के साथ जुड़ें ऐसे सभी हमारे प्रदेश के प्रबुद्ध जन साथ मैं ऐसे लोग जो इस कारकरम में आज लाभान वित होंगे खास तोर पर मारे स्टीट वेंडर्स जिनके साथ मानी मुख्यमंत्री जिने के विशेश अभ्यान पूरे देश के अंदर जिसका इत्यास बनाया यैसे उन सभी लोगों को भी इस कारकरम में मैं आप सब काविनन्दन करता हूँ मित्रो सबसे पहले तो मैं आज भारती जिनता पार्टी के हमारे यह सबसी मुख्यमंत्री और मध्यप्रदेश सरकार के अंदर वो एक दरी भी इस बात के लिए कभी कि छुट्टी लेकर के मैं कोई काम आगे प्रारंब करूंगा ऐसे इस देश के माननी प्रधान मंत्री और मध्यप्रदेश के हमारे मुख्यमंत्री उन दोनों लोगों को आज हम सब लोग बहुत हिरदय की गहराईयों से धन्यवाद देना चाते हैं कि मध्यप्रदेश के अंदर भी और देश के अंदर भी जिस गती के साथ इस संकट के काल में अगर मैं इस बात को कहूं कि पूरे देश के अंदर मानी प्रधान मंत्री जी ने जो दुनिया का संकट आया करोना के समामारी के संकट में जैसे हम जानते हैं कि माननी प्रधान मंत्री जी को पूरी दुनिया विस बात के लिए जानती है कि भल भारत नहीं कि चुनोती को अबसर में कैसे बदला जा सकता है और करोना के संकट में पूरी दुनिय का नित्रत करते हुए माने प्रधानमंत्री नरेंद बोदी जी ने ये करके दिखाया कि सुचुनोती को भारत के अंदर संपूर्ण भारत में कोरोना के संकट को नियंत्रित करते हुए अपने उस विचार के आधार पर अपने उस काम के आधार पर कि भारत में इससे कैसे बच भी है कि पूरे देश के अंदर कॉरोना के संकट से बहुत गंबीरता के साथ उसका समाधान निकालने का भी प्रयास किया और उसमें सपलता भी देश के अंदर मानी प्रधानमंत्री को और मध्यप्रदेश के अंदर हमारे मुख्यमंत्री जी ने क्योंकि इस बात के लिए भी आज उनको धन्यवाद और बधाई देने की आवश्रक्ता में महसूस करता हूँ हमारा मध्यप्रदेश का पूरा नेत्रफ तो आज यहां पर है जो बर्चली लोग जुड़े हैं कि मानी मुख्यमंत्री जी ने जब मुख्यमंत्री पद की सपत ली थी तो कॉरणा का संकट मध्यप्रदेश में एक बहुत अपने पैर पसार चुकाता उसमनोंने सपत ले करके उसी आधी रात से काम करना प्रारम भी किया और हमें गर्व है कि मध्यप्रदेश के हमारे मुख्यमंत्री के उस द्रड़ता के आधार पर संकल्प सक्ति के आधार पर आज मध्यप्रदेश भी कोरुना के संकट से बड़े पैमाने पर बचा है आज मुझे कहने में इस बात के लिए गर्व है कि जिस प्रकार से जो मैंने कहा कि चोनोंती को अबसर में बदल करके ये आत्म निरॉर भारत का जो संकल्प माननी प्रधान मंत्री ने इस पूरे देश के अंदर उस संकट से उबरते हुए उसका समाधान करने का जो प्रयास कि भारत को इस महमारी की भैववता से भी बचाया साथ मैं ही मैं अगर एक कहूं कि इस दौर में दुनिया आर्थिक इस तरसे भी आर्थिक तोर पर भी संकट में आ रही थी लेकिन माननी प्रधान मंत्री ने देश के उन लोगों के साथ गरीब, किसान, हमारे मजदूर उन ल में मध्यप्रदेश के अंदर हमारे माननी मुख्यमंत्री को एक बात के लिए जिरूर फिर एक बार बढ़ाई देना चाहता हूं कि उन गरीबों के लिए उस पैकेज के आधार पर इस्टीट बेंडर्स का अभ्यान पूरे देश कंदर माननी प्रधानमंत्री जी ने शुरू माननी मुख्यमंत्री जी के नेत्रत में सरकार के हमारे उस तंत्र के नेत्रत में जो किया इसके लिए पुने एक बार उनको मैं बढ़ाई देना चाहता हूं हम सब लोग जानते हैं कि जिस प्रकार से देश की जो एकॉनोमी है मेसमी के आधार पर हम आज लगवग 29% एकॉन पर बनाया जाए किसान गरीब और हमारे उन मजदूरों के साथ हम कैसे ताकत के साथ खड़े हो जाव प्रवाशी मजदूर क्यों हो इन सारे मुद्धों पर इस दिसा में जो काम माननी प्रधानमंत्री ने और मध्यप्रदेश के हमारे मुक्तमंत्री जी ने किया है कि हमारी जो एकोनोमी है उसके आधार पर बढ़ाने के लिए इनफाइस्ट्रक्टर कैसे डवलप हो टेकनोलोजी का उपयोग हम कैसे करें और जो डेमोग्रेफी है उस जनसंग्या हमारी ताकप है एक देश के अंदर जो डेमोग्रफी है उसको उर्टाप कर देश के सकति नौजवाणों को और उस टाकत को एक चनलाइसी करके देश के एक बड़ी ताकत खड़ा करने का काम उसमें भी किया था और आज भी देश के अंदर उस डेमोग्रफी का उप्योग और शंसादन के तोर पर कैसे किया जा सकता है एक बखुवी तोर पर आज पूरे देश के अंदर इस दिसा में मन्नी प्रधान मंत्री ने आगे बढ़ने का साथ्सक्ता करें प्रयास किया है आज हम लोग कहते हैं कि लोकल पोखर लोकल और सवदेशी का जो चिंतन जो इतने वर्सों से इस देश के अंदर था था अज हमेंदे घरव हैं को पूरे दुनिया इस दिसा में जो अभ्यान मद्ध्यप्रदेस के अंदर शुरू हुआ है निति कान नीति आयो कि हमारे एंताव काण जी जो कह रहे थे कि अगर विजन है उस विजन के साथ उसको इंप्लेमेंट करने की योजनाभी जब होती है तब जाकर के चीजे शाकार होती है आज ये जो कारिक्रम है इस कारिक्रम में हम अपने उस ड्राप्ट को भी मोचन कर रहे हैं लेकिन साथ में इस ड्राप्ट के अंदर जिन चीजों को कि मध्यप्रदेश को आत्म निर्वर बनाने के लिए गरीब किसान मजदूर से देकर अपने MSME सेक्टर को ताकत देने के लि लोग यहां पर सीधे लाभानवित भी होंगे तो ये कारिक्रम योजना का भी है इस कारिक्रम में विजन भी है और इस कारिक्रम में इंप्लिमेंट करने का सीधे सीधे उन लोगों को लाभानवित करने का काम भी आज इस कारिक्रम में करने का प्रयास माननी मुक्यमंत्री और मद्धिप्रदेश के हमारी सरकार कर रही है इसके लिए मैं पुने एक वार उनको धन्यवाद देता हूं और मद्धिप्रदेश के हमारे सभी सम्मानी संसत सम्मानी विधायक और जो लोग आज इस कारकम के साथ जुड़े हैं मैं इस वात के लिए अनरोध भी करना चाहूँगा कि मध्यप्रदेश के अंदर इस आत्म निर्वर भारत के अभियान में कि अपना मध्यप्रदेश आत्म निर्वर बनेगा तो अपना संसदी छेत्रवी आत्म निर्वर बनेगा मेरी बिधनसवा का छेत्रवी आत्म निर्व था और उस दिसामें ग्रामीड जो कल्चर है ग्रामीड अर्थ विवस्ता है हम लोग कहते हैं कि गाउं का देश है तो उस आत्म निरवर्ता के आधार पर ये देश दुनिया के अंदर कभी किसी भी मंदी के दोर से लेकर के कोई भी संकट आया हो उस संकट से निजात पाने का काम ये जो हमारे कल्चर में हमारे गाउं के अंदर लोगों ने अपने अपने घर के अंदर जिस मैनेजमेंट का काम हमने करने का प्रयास किया है उसके आधार पर इ तैसमेन पर उतारने का काम हम सब बढ्राइब करने का प्रयास करें इसी के साथ आप सब को इक रह पनने धन्यबाद और माननी व कुछे मंत्री को बहुत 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 शुब्र 열 बदाइद देता हूं कि一定要 वह उत्काल तोर पर इस अभ्यान को प्रारम किया है हम सब लोग आपके साथ खड़े हो करके मध्यप्रदेश के मानी मुक्यमंत्री जी को मध्यप्रदेश की सरकार को हम सब मिलकर के ताकत देंगे और मध्यप्रदेश को आत्म निर्मवरान के संकल्प में पूरा मध्यप्रदेश आपके अधिक पत्विक्रेताओं का पंजियन हुआ है वो कल्यानकारी योजना जिसमें सहाथ हजार से अधिक हिदग्राईयों को रिंस विक्रत किये जा चुके हैं वो जनहितेशी योजना जिसके अंतरगत अब तक 40,000 से अधिक लोग लाभानवित हो चुके हैं वो महत्वा आत्म निर्भर मद्यप्रदेश के निर्मान की दिशा में उठाए गए बड़े और सफल कदमों में से एक है जी हां मैं बात कर रहा हूँ मुख्यमंत्री ग्रामीन स्ट्रीट वेंडर योजना की जो कोरोना काल में छोटे-छोटे ग्रामीन पत्वे वसाईयों के लिए एक संजीवनी बूटी एक गेम चेंजर साबित हुई है मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से साधर अनुरोद करना चाहूँगा कि क्रपया आत्म निर्भर मद्यप्रदेश का उतक्रष्ट उधारन बनी मुख्यमंत्री ग्रामीन स्ट्रीट वेंडर योजना के 20,000 हिदगराईयों को 20 करोड रुपे की कारेशील पुझी रिण के रूप में उपलब्द कराने की कारवाई का रिमोट दबा कर शुभारंब करने का कस्ट करें माननीय मुख्यमंत्री जी बहुत बहुत धन्यवाद मध्य प्रदेश को देश का नंबर वन राज्य बनाने की कसम खाने वाले आपदा को अवसर समस्या को समाधान और मुश्किल को मूलकिन बनाने वाले प्रदेश की आठ करोड जनता के जीवन में बेमिसाल बदलाव लाने वाले और दीपावली की दहलीस पर आत्म निर्भरता का पहला दीपक जलाने वाले परम आदर्णिय मुख्यमंत्री महोदय से मैं विनम रानुरोद करूँगा कि करपया पदारें और अपने ओजस्वी उद्बोधन से हम सभी को करतार्थ करें आदर्णिय मुख्यमंत्री महोदय आज के कारिकम में विशेश रूफ से हमारे वीच उपस्थित भारती जनता पार्टी के प्तदेश अध्यक्ष और सांसत खजुराहो आदर्णिय विश्टू दत्त सर्माजी नीती आयोक के हमारे सीई ओ मेरे मित्र जिनों ने आत्म दिर्भर भारत की परिकल्पना को साकार करने के लिए आत्म दिर्भर मधवदेश का रूट में बनाने में नीती आयोक की पूरी टीम को लगाया स्वेम भी जुटे मैं उन्हें धन्यबाद भी देता हूं आदर्णी अमिताब कांत जी मेरे वो प्री मंत्री गान जिनको इस रोड मैप को अपने अपने विभाग के माध्यम से जमीन को उतारना है कुछ मेरे सामने हाँ उपस्थित हैं और कुछ वीडियो कांफेंसिंग के माध्यम से आज जुड़े है आदर्णी सांसद गन आदर्णी विधायक गन हमारे चीफ सिक्रेटरी एकवाल सिक बैस जी हमारे सभी अधिकारी गन और आज लाखों लाख मध्यक्देश के मेरे प्रिये बेहनों और भाईयों मेरे लिए आज का च्छन अदभुत है सचमच तुर्धान मंत्री जी ने क्योंकि वो चुनोतियों को अवसर में बदलना जानते हैं एक अपील की थी, एक आभान किया था करोना काल में आत्म निर्भर भारत मेरे मन में तब ये संकल पैदा हुआ कि आत्म निर्भर भारत के लिए आत्म निर्भर मध्यप्रदेश और आज वो पल आया है जब आत्म निर्भर मध्यप्रदेश के रोड मैप को जनता के सामने प्रुस्तुत कर रहे हैं लोकार्पित कर रहे हैं इस संकल्प बद्धता के साथ कि मैं स्वयम, मेरे मानी मंत्रीगण, मेरे अधिकारीगण अपनी जन्ता के साथ मिलके इसको अच्छर सा जमीन पर उतार कर मद्धप्रदेश को देश के नंबर एक के राज्यों की स्रेणी में सुमार कर देंगे संकल्प के साथ हम आज जन्ता के सामने इस रोड में आपको किस्चत कर रहे हैं और जब आप निर्वर मद्धप्रदेश की बात कर रहा हूं तो मैं अपनी टीम के साथ आत्मिस्वास से भर के कर रहा हूँ क्योंकि हमें जो जनादेश मिला भी परसों वो भी अधवत और अभूत बूरू है शायद कल्पना किसी को नहीं थी मैं कोई राजनेतिक बात नहीं कर रहा लेकिन प्रसंग है हमारे जो साथी जो हमारे साथ आये थे वो जतने वोटों से पहले जीते थे उसे कई गुना ज़्यादा वोटों से जीत के उन्होंने फिर रिकार्ट बनाया है 10-11 परसंट वोट ज़्यादा मिलना और कहीं 63-64 हजार कहीं 57-58 हजार कहीं 53-45 हजार कहीं 40 हजार कि सांदार विजय प्राप्त करना इस बात का धोतक है कि जनता को असीम अप एक्षाएं भारती जनता पालिटी की सरकार से है और हमारा संकल पर है कि हम इन अप एक्षाओं को पूरा करेंगे हम सत्ता के स्वन सिंग हसन पर बैठके समय काटने के लिए नहीं आए इन तीन साल में मदप्रेश की प्रगती असीम हो इसके जीजान से हम प्रयास करेंगे प्रधान मंत्री जी हमारी प्रेणा है उन्हीं की प्रेणा से हमने आत्म निर्भर मदप्रेश के ये रोट में अपतयार किया है वो केवल हमारे लिनी देश के लिए प्रिकास स्थम्भ है जो जित जुनून और जजबा मैंने उनमें देखा है देश की प्रिकाती का विकास का प्रण से पहरी जन्ता की कल्यान का सच मुच में वो हमें उसा से भर देता है काम करने की प्रेड़ना से भर देता है और आज मैं अपने ये संकल पुना दोराना चाहता हूँ कि अगर हमारी वरेन्य अगर कोई है हमारी आराध्य अगर कोई है तो वह मद्धप्लेस की आज करोड जंता मैं फिर दोराता हूँ कि मदप्रेस हमारा मंदिर है उसमें रहने वाली जनते ही हमारी भग्मान है और उस जनता का पुजारी सिवराज सिंग चोहान है ये सरकार है और उसी विश्वास के साथ कि लोगों के लिए बदलना है मदप्रेस हम आज इस पत पर आगे बढ़ने के लिए प्रिस्तुत है हम करोना काल में मैं भी बीमार हुआ है अस्पताल में भरती होना पड़ा अगा एक अपी लौर आज करना चाहूंगा क्योंकि लाखों लोग आज हमें सुन रहे हैं करोना को हमने निंत्रित कर लिया हम निपट भी लिए है मैं और मेरे मंत्री मंदल के सारे साथ यहां अर्वि से जूठे हैं लेकिन उस समय भी हम बैठे नहीं है लगातार वीडियो कांफरेंसिंग के मादन से काम में जुटे रहे हैं करोना काल ने हमारी अर्षवेवस्त अधौस्त कर देंगे आज मैं आपको बताता हूं कि तीन-चार महीने तो खजान में प्रसा था ही नहीं आई न बीच में ये प्रिस्तावी आया कि भारी आर्षव संकत है इस बार कर्मचारियों की तनखा कुछ महीने एक लिए कम कर देते हैं लेकिन हमने का कि कर्मचारियों की तनखा तो किसी भी कीमत पर कम नहीं होगी इतना जरूर है कि एरियर की रासी का भुगतान और जैसे मामले हैं वहमने इस्तिट किये लकिन बाद पो उसकी पाई पाई भी हम लेंगे वैसी परिस्टती में जब अर्थ व्यवस्ता संकत में हैं आज ये रोड मेप जनता के सामने प्स्तित करना और इसको पूरा करने का संकल्ब लेना अपने आप में एक चुनोती पूर काम है लेकि याशा होती है वाराह को निकलना पड़ता है हम रहा निकालेंगे मद्ध देश के नवनिर्वाण की विकास की और जन्ता के कल्यान की एक संकल्ब के साथ अपने आपको हम बांध रहें अकिला मैंने या आप सब मेरे मंत्री साथी मेरे अधिकारी जो आज मेरे सामने बैठें कलेक्टर और बाकित फील्ड के अधिकारी जो वीडियो काइंफरेंसिंग के बाद हम से हमसे जुड़े है अज सब को संकल प्लैना है इस रोड मैप को पूरा करने के लिए हम धनकी भी ववस्था करेंगे क्योंकि मैंने पहले ही का है कि हम पैसे की कमी करोना नहीं दो सकते हैं कि हम क्या करें पैसा नहीं है अभी तक जुटाया आके भी जुटाएंगे हैं मुझे पूरा विस्वास है हम मिलकर प्यास करेंगे तो धन कोई कभी आड़े नहीं आएगी अभी अमिताब जी जब बोल रहे थे तो उन्होंने कहा था कि धन के लिए हम निजी छेत्रों का भी सही होगा जाएंगे आउट आप वजट भी वोरोइंग भी हमने किये और वाकी रास्ते भी हम निकालेंगे मेरे प्रीमित्रों और मदप्रेश के सभी बेहनों और भाईयों रोड में अब आपके हाथ में आएगा मेरा आत्म दिवर मदप्रेश अदोसंदच्रा की द्रिश्टी से देश का सर्वस्रेश्ट प्रदेश बनेगा हमने 2003 के पहले का भी मदप्रदेश देखाए गड़ों में सड़क थी कि सड़क में गड़्धा था मैं उसकी व्याख्या नहीं करना चाहता है लाख लाखों किलोमीटर सांदार रोड हमने बनाए लेकिन अब हमें और आगया बढ़ना है चंबल शेत्र में अटल प्रोग्रेस बेग नर्मदा एक्सप्रेस बेग एक नहीं है और और यह किवल एक्सप्रेस बे नहीं होंगे हमारी कोसिस रहेगी नए इंडस्ट्रिल कलस्टर डेवलब करने की अलग अलग तरह की आर्थिक गत्विद्यां सुरू करने की उस दिसा में हम काम करने वाले हैं गाहों को प्राय हमने सड़कों से जोड़ दिया है बते हुए ग मेरा हाद मिर्वर मधबले पानी की एक एक बूंद का सारसक उपयोग करेगा सचाई की सुझा साड़े साथ लाग से बढ़ा के पंद्रा साल में हमने 31 लाग हेक्टर कर दिये और इसको बढ़ा के अब साच लाग हेक्टर के आस पास ले जाया जाए नर्मदा जी की एक बू जुख से उपयोग करेंगे उसमें कोई कसर नहीं छोड़ेंगे समय सीमा में एक एक पानी की भून्द का पूरा उपयोग कर लिया जाएगा सिचाई केने को योजनाए अभी हमारे दिमाग में एक जमीन को उतर रही है उसको उतारके हम खेती को लाव का धंदा बनाएंगे कि किसानों की आए दुग ना करने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे मेरा आत्मिर्वर मध्ध प्रुदेश कैन और बेत वज़ें सी परियोज़ना को केंदर के कौाइडिनेशन से प्रधानमंत्री जी के आसीरवाद से उत्तर प्रुदेश के साथ मिलके अब अमली जामा पहनाए मेरे आत्मिर्वर मध्ध प्रुदेश में छोटी छोटी जलसंदा चनाओं का जाल बिछाया जाएगा मेरे आत्मिर्वर मध्ध प्रुदेश में वाटर री चार्जिंग का एक विशेस अभ्यान लिया जाएगा मेरे आत्मिर्वर मध्ध प्रुदेश में बिजली की कम्या आज भी नहीं लेकिन और नहीं रहनी जाएगी, और नहीं रहने दी जाएगी, हमके अबल थर्बल पावर प्रांट्स पर डिपेंड नहीं रहेंगे, सोलर से सूरज से जितनी विजली बना सकते हैं, उसका अभियान चलेगा, परियोजना हमारी तैयार है, मेरे आत्मिर देश में पहली बार सोलर पैनल विछा के भी सूरज से विजली उत्पन करने का काम किया जाएगा, मेरे आत्मिर वर्मद्व देश में, किसानों की आए धुगना करने के लिए विशेस अभियान चलाया जाएगा, खेती को लाब का धंदा बनाना है, तो हम उत्पादन बढ तकनीक काम इस्तेमाल कैसे करें, अच्छे बीच समय पे खाद, ठीक से पानी, और बहतर तकनीक का इस्तेमाल गरीब किसान भी कर सके, इसके प्रयास किये जाएगे, मेरे आत्मिर वर्मद्व देश में, किसानों को ठीक दाम मिल जाएगे, हम उत्पादन की क्वालिटी अगर किसान को नुकसान और घाटा होता है, तो उसकी भरपाई के लिए फसल भीमा योजना को और बहतर बनाया जाएगा, रहत की रासी जो दी जानी चाहिए, उसमें कसर नहीं छोड़ेंगे, मेरे आत्मिर वर्मद्व देश में, ठीक कीमत के साथ साथ, प्रधान मंत्री असमान इधी के साथ, मुक्षमंत्री करलान निधी उनके खातों मेरे आत्मिर वर्मद्व देश में, गरीमों को पूरा नयाे मिलेगा, आदैम अपने ग्रामी स्ट्रीड वेंडर के, 20,000 स्ट्रीड वेंडर के खातों में, 10,000 रुपे की रासी, जसकी वो लोन है, लेकिन ग में गरीब को पूरा न्याय और उसकी आयकें से बढ़े इसके संपूर्ण प्यास किये जाएंगे मेरे आत्मिर्वर मध्पदेश में किसानों के जोत्पातक संथनें उनको एफ योज को एक जनांदोलन बनाए जाएगा मेरे आत्मिर्वर मध्पदेश में संसाधों के बटवारे में गरीबों का पूरा ध्यान रखा जाएगा जितनी आबादी बजट का उतना हिस्सा उनकी अलग-अलग कल्यान कारी योजनाओं में हम खर्च करेंगे मेरे आत्मिरवर मधप्देश ने हम सीमराइज स्कूल लाइब ओ, लाइप्रेरियो पढ़ाने वाले बहतर सिक्षक हो इन्फरेस्ट्रक्चर हो जाए भले हमको 10-15-25-30 क्रूमीटर दूर से बसों से भी बेटे बेटियों को पढ़ाई के लाना पड़े हम लाएंगे एक एक विद्धाले में ददो सुजार बच्चे पढ़ें और उसकृष्ट सिक्षा प्राप्त करें इसका अभियान चलाया जाएगा मेरे आत्मिर्वर मधवदेश में कोई गरी बेटा बेटी धन के अभाव में पढ़ाई से उचे सिक्षा से बंचित नहीं रहेगा मेरे आत्म निर्वर मधप्रेस में इन्वर्सिटीज के स्थर को बहतर बनाने का और कुछ इन्वर्सिटीज को अखिल भारती और एक आत्म को अखिल विस्व के स्थर पर पहुंचाने के गंभीर प्रयास किया जाएंगे मेरे आत्मर्वर मधधदेश में, ग्रामिन इंफ्रेस्ट्रेक्शर को डेवलप करने में, हम कोई कसर नहीं छोड़ेंगे मेरे आत्मर्वर मधधदेश में, रोट एक अपला मकान, पढाई लिखाई और दबाई और रोजगार का इंतजाम ये हमारा फोकस है उस दिसा में हमने ठोस योजनाय बनाई है हमारे आतनुर अर्मध्ध प्रदेश में सिक्षा के साथ साथ स्वास प्रधान मंद्री जी दिल में कितनी संवेदनाय रखते हैं और इसलिए आरोग के लिए उनकी योजना से लगा के प्रदेश अपनी तरफ से प्रदेश करके किसी गरीब को बिना इलाज के नी रहने देगी नीजी छेतरों के साहोग से अस्पतालों का जाल बिछेगा हमारे कस्वों में हमारे द्यादों में भी कैसे चिक्षा की सुविदा बहतर पहुंचे इसके भरपूर प्यास किये जाएंगे मेरे आत्मिर्वर मधफ्रेस में रोजगार और रथ जवस्था एक फोकस होगा मेरे सारे साथ ही यां बैठे हैं रोजगार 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 इसके हम मुक्य फोकस करेंगे और उसके लिए लगवर कुटी रुद्योगों का जाल बिचाया जाएगा मेरे आत्मिर्वर मधफ्रेस में महला ससक्ति करण के लिए हमारे जो महला सेल्फ एल्फ ग्रूप है सेम साहता समू है उनको विसेश रूफ से प्रोफ साहित किया जाएगा मेरी बेहने अलाग अलाग गाओं में जो सामान बनाती है प्रधान मंतरी जी ने संकल प्ली आए लोकल को वोकल करने का मेरी बेहनों के बनाए उत्पाद कैसे ठीक से बिके उसकी मार्केटिब गए ब्रांडिंग में हम कोई कसर नहीं छोड़ेंगे मेरे बेहनों और भाईयों से इस अफसर मैं प्रधेस बाशियों से ये अपील करता हूँ कि प्रधान मंतरी जी ने जो संकल प्ली आए लोकल को वोकल बनाने का किर्पिया करके आप अपने आसपास सामान बनाने वाली बेहनों से बाईयों से सामान खरीदें नकेवल इस दिवाली पर बलकि हमेशा हम इस्थानी उतपादन जो हमारे पास है उसको खरीदने में वरीत आदें हमारे छोटे छोटे कारिगर हमारे कुमार सुन्दर दिये बनाते हैं दिवाली पे जलाओ हमारे कुमारों के दिये अगर देविजी की पूजा करना है तो बस्ति मेरे सेल्फ हल्फ ग्रूप की बेहनें बनाती है लक्ष्मी जी की मूर्ती हो गनेश जी की मूर्ती हो सजाबड के सामान हो अपने मधुदेश में बहुत पहतर बनते हैं और हम दोनों तरीकों से काम करेंगे चार परसेंट ब्याज पे उनको पैसा मिलेगा ताकि ठीक से वो अपने कामों को आगे बढ़ाने का काम कर सकें मेरे आतंदर बर मदब देश पे हमारे कारीगर चाये वो बढ़ई हो चाये वो कुमार हो चाये वो लोहार हो चाये वो बास का काम करने वाले हो अलग-अलग कारीगरों की कला विक्सित करके उनके हाथों में कोसल को और निखार के कैसे वो कोसल उनकी आमदानी का जरीया बने इसका विसेश रूप से प्रयास किया जाएगा मेरे आतम निर्वर मधप्रेस में ना हम छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज लाएंगे के वर वो तो हम लाएंगे इंडस्ट्रिल कलिस्टर को और विक्सित करेंगे और आगे बढ़ाएंगे लेकिन बाकी उद्धोकों का भी जाल विचाने में हम कोई कसर नहीं रखेंगे मेरे आतमिर्वर मधप्रेस में तूरिजम को तूरिजम से रोजगार को विशेश रूप से इस्थान दिया जाएगा हनमंतिया जैसे टाकू हमारे सैलानी जैसे टाकूँ का और विकास किया जाएगा हमारे पुराततों महित्व की जो धरोहर है शिपशक्ती कंप्यूटर एंड पिंटर्स हमारी सेवाएं फिलैक्स, कार्ड पिंट, शालवंजिका गिफ्ट एवम ओल्लाइन कार किया जाता है इस्थान यूको बैंक के सामने ग्यारसपूर मद्ध प्रडेश, संचालक लीलाधर कुशबहा, मुवाईल नबर 9981271808 सभी पिकार के दो पईया बहानों की रिपेरिंग एवम सर्विसिंग बिदीशा के होनहार मेकेनिको दोरा उचित्दाम पर सभी दो पईया बहानों के समस्त पार्ट्स मिलने का एक मात्र स्थान पता अराध्या और्टो पार्ट्स वस्टेन रोड ग्यारसपूर मद्ध प्रडेश, संचालक नितिन जैन दीपक रगवनशी, वाईल नबर 9893825012 दसरा से दिवाली मनाओ उफ़र, जिहान नियुन्तम डाउन पेमन्ट पर बजाज की समस्त मोटर साइकल उपलब्द, फाइनेंस सुवधावी उपलब्द आसान किस्तो पर ग्राग की सिविल अच्छी होने पर जीरो प्रितिशत ब्याज की सुद्धा उपलब्द, संपर्क करें बेरार भाइनेंस लिमिटेट, च्रीपताप अटुमवाईल ठाने के सामने ग्यारसपूर मद्ध प्रडेश, संचालक स्वधीप रगवनशी, वाईल नमबर 9993508484 मद्ध प्रडेश महानुभाव, शास्त्रों में कहा गया है कि सर्वम परम वशम दुखम, सर्वात्म वशम सुखम, अर्थात जो औरों के बस में हैं वह दुख का कारण बनता है सभी पिकार के दो पईया बहानों की रिपैरिंग एवं सर्विसिंग विदीशा के हौनहार मेकेनिको दोरा उचित दाम पर सभी दो पिया बहानों के समस्त पार्ट्स मिलने का एक मात्र इस्थान पता अराध्य और्टो पार्ट्स वस्टेन रोड ग्यारसपूर मद्ध प्रिदेश संचालक नितिन जैन दीपक रगवनशी वाईलबर 9893-825012 सभी देशा आराध्य शुख कादाता सभु का साथी महानुभावा, शास्त्रों में कहा गया है, कि सर्वम परम वशम दुखम, सर्वात्म वशम सुखम, अर्थात, जो औरों के बस में हैं, वह दुख का कारण बनता है, और जो स्वयम के वश में हैं, वह सुख का कारण बनता है, प्रदेश का हित, आत्म निर्भर्था के इसी केंद्रिय भाव में निहित है, आत्म निर्भर मद्यप्रदेश के निर्मान के संकल्प के साक्षी और सार थी राज्ज की लोग सेवाओं के प्रमुख